जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Gyanalay पर। दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हो reasoning, और इस reasoning श्रृंखला में हम लोग पढ़ रहे हैं आज calendar. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं calendar, और calendar को एक बेहतरीन अंदाज में सॉल्व करेंगे, जो कि हम लोग देखेंगे एक ही फार्मूले से पूरे calendar को सॉल्व करेंगे। जो भी समस्याएं होती थी पहले कि ये सब याद करो, ये सब याद करो, उसमें ये सब प्रॉब्लम अब नहीं होने वाली है क्रिएट। अब आप लोग एक ही फार्मूले के माध्यम से पूरा calendar, जो भी क्वेश्चन, मतलब आप लोग ऐसा समझ सकते हो जीरो टू हीरो माध्यम से इसको आप लोग अब समझने वाले हो। मतलब कोई भी एग्जाम में अगर इस तरह से calendar से कोई क्वेश्चन आ जाते हैं तो आप लोग इसके प्रश्नों को सॉल्व कर पाओगे। अब आइए सबसे पहले हम लोग इसके कुछ फैक्चुअल चीज़ों को जान लेते हैं। calendar क्या होता है सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। इसके बाद में उसमें किन किन फैक्ट्स का यूज होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो आप लोग जैसा कि जानते होंगे, फिर भी एक बार हम इसको रिपीट कर दे रहे हैं, रिवाइज करा दे रहे हैं। calendar जो होता है बेसिकली इसमें चार फैक्ट्स होते हैं। एक होता है डेट, डेट, मंथ और Year, यानी कि दिन, दिनांक, माह और वर्ष। ये इंपॉर्टेंट चीज़ होते हैं। ये इन चारों का जिस भी माध्यम से हमें ज्ञान होता है, समझ लीजिए उसी को क्या कहते हैं, calendar कहते हैं। तो calendar में अब देखिए हमने बताया day, date, month and year. तो सबसे पहले तो हमें ये जान लेना ज़रूरी है कि ये डे क्या होता है, सप्ताह यानी कि वीक क्या होता है, सप्ताह क्या होता है, मंथ क्या होता है और Year क्या चीज़ होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, छोटे से बड़े की तरफ चलते हैं, बड़े से छोटे की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि वर्ष क्या चीज़ होता है। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं और हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि वर्ष, वर्ष जो होता है जनरली दोस्तों वो किसी भी शताब्दी के सौवें भाग को हम लोग क्या कहते हैं, वर्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? किसी भी शताब्दी के सौवें भाग को हम लोग क्या कहते हैं, वर्ष कहते हैं। इसके बाद में हम लोग आ जाते हैं तिथि यानी कि डेट पर, डेट पर, ठीक है। अब ये डेट क्या चीज़ होता है, जो डेट होता है जो किसी भी मंथ में जो दिन होते हैं, जो डे होता है, उसी के ऑर्डर, इसी को क्रमांक को हम लोग क्या कहते हैं, तिथि कहते हैं या डेट कहते हैं दोस्तों। तो ये हो गया आपका वर्ष और ये हो गया आपका डेट। अब आइए हम लोग जान लेते हैं कि डे क्या चीज़ होता है। तो डे जनरली दोस्तों बेसिकली जो आप लोग जानते हो किसी भी सप्ताह के सातवें भाग को क्या कहते हैं, दिन कहते हैं। अब आइए हम लोग जानते हैं ये वीक में कितने वीक होते हैं, वन Year में कितने वीक होते हैं और वन Year में कितने मंथ होते हैं, तो आप लोग ये जानते ही होंगे। तो वन Year में टोटल बारह माह होते हैं और एक वर्ष में टोटल जो है बावन सप्ताह एक दिन होते हैं। जो साधारण वर्ष होता है उसमें बावन सप्ताह एक दिन होता है। अगर आप लोग इसी को देखोगे तो ये बावन सप्ताह एक दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट होते हैं। कितने होते हैं? पाँच घंटे अड़तालीस मिनट होते हैं। मतलब बावन सप्ताह एक दिन पाँच घंटे और अड़तालीस क्या होते हैं? मिनट होते हैं ये एक वर्ष में। अब आइए हम लोग देखते हैं ये जो लीप वर्ष होते हैं, चूँकि ये देखो एक वर्ष में पाँच घंटे अड़तालीस मिनट होते हैं, तो इन्हीं को ऐसा अगर ऐड कर दोगे चार वर्ष में तो ये कम्प्लीटली चौबीस आवर हो जाते हैं। अब जब ये चौबीस आवर्स हो जाएंगे तो ये कम्प्लीटली एक दिन का निर्माण कर देंगे। तो इसलिए जो लीप वर्ष होता है उसमें बावन सप्ताह दो दिन हो जाते हैं। इसलिए जो जो लीप वर्ष होता है उसमें टोटल तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, बावन सप्ताह दो दिन होते हैं लीप वर्ष में। और जो साधारण वर्ष होता है उसमें तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, या इसी को बावन सप्ताह एक दिन के नाम से आप लोग डिवाइड कर सकते हो। तो यहाँ से आप लोगों ने देखा दोस्तों day, date, month, year, week. Week जानते हैं दोस्तों, एक वीक में टोटल सेवन डेज होते हैं, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, इन सब नामों से हम उन्हें जानते हैं। इनका ऑर्डर वन टू थ्री फोर से आप लोग ध्यान रख सकते हो। तो ये थे दोस्तों आपके कुछ बेसिक चीज़ें कि लीप वर्ष क्या होता है और साधारण वर्ष क्या होता है, वर्ष क्या होता है, मंथ क्या होता है और डेट और डे आपने यहाँ से सीखा। अब आइए हम लोग कुछ इससे जो calendar होता है इससे कुछ चीज़ें हमसे एग्जाम में फैक्चुअली डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। तो सबसे पहले ये हम लोग जान लेते हैं कि अगर इस तरह से क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं एग्जाम में तो हम इनको कैसे डायरेक्टली इसका आंसर कर पाते हैं। तो आइए सबसे पहले हमने यहाँ पर ब्लैक बोर्डिंग किया है, कुछ चीज़ें इसको जान लेते हैं। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये होता है शताब्दी। शताब्दी वर्ष किसे कहते हैं ये जानते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं सेंचुरी। सेंचुरी मीन्स क्या होता है? शतक। जैसे सचिन ने शतक मारा, विराट कोहली ने शतक मारा, उसमें क्या होता है जब वो सौ रन पूरे कर लेते हैं तो उसी को क्या कहते हैं? शतक कहते हैं। तो अब ये होता है सेंचुरी मीन्स शताब्दी वर्ष। शताब्दी वर्ष मतलब होता है कि जो सौ वर्ष कंप्लीट कर ले, यानी कि ऐसे वर्ष जो सौ वर्षों से कंप्लीटली सौ वर्ष का क्या हो, मल्टीपल हो या सौ वर्षों से मिलकर के बना हो, तो उसी को हम क्या कहते हैं? शताब्दी वर्ष कहते हैं। अब इसी के सौवें भाग को क्या कहते हैं हम लोग? वर्ष कहते हैं। अब इन दोनों को हम लोगों हम लोग इसको दो पार्ट में डिवाइड करके देख लेते हैं। अभी हमने बताया कि एक होता है जनरल Year और एक होता है Leap Year. तो जो जनरल Year होता है उसमें टोटल तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, जो Leap Year होता है उसमें तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। अब आइए इसको हम लोग समझ लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वर्ष। वर्ष में होता है, हमने बताया साधारण वर्ष और लीप वर्ष। जो साधारण वर्ष होगा, जैसे आप कोई भी, अब इसको हम लोग एक चीज से माध्यम से ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि हमने बताया जो Leap Year होता है वो चार वर्षों में टोटल पाँच घंटे अड़तालीस मिनट से जब उसका कंप्लीट होता है कॉम्बिनेशन, तो वहाँ से ये क्या होते हैं, कंप्लीट एक दिन का निर्माण करते हैं। तो आप लोग ऐसा रखिए ध्यान में कि ऐसा वर्ष जो चार से डिवाइड हो जाए, क्योंकि चार वर्ष में ये कंप्लीट होता है, तो ऐसे वर्ष जो चार से डिवाइड हो जाएं, ठीक है, वो हो जाएंगे आपके Leap Year. अगर ऐसा वर्ष जो चार से डिवाइड नहीं होगा तो उसको आप लोग ध्यान रखिएगा, वो जो वर्ष होंगे वह वर्ष होंगे आपके साधारण वर्ष। तो यहाँ पर हमने कैटेगराइज कर दिया, जैसे आ जाए फिफ्टीन या दो हज़ार एक आ जाए, या ये हो गए साधारण वर्ष। अगर लीप वर्ष में आप लोग आओगे तो ये चार का मल्टीपल आप लोग आ सकते हो, ये चार से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे सिक्सटीन आ जाए, दो हज़ार चार आ जाए, दो हज़ार सोलह आ जाए, तो ये सब क्या होंगे आपके साधारण वर्ष और ये हो जाएंगे आपके लीप वर्ष। यहाँ पर दोस्तों हमने मेंशन कर दिया है कि जो साधारण वर्ष होते हैं उसमें बावन सप्ताह, यानी कि सेवन मीन्स क्या होता है सप्ताह, और बावन वीक होते हैं। और इसमें अगर वन डे ऐड कर दोगे ये टोटली साधारण वर्ष हो जाएंगे, यानी कि एक साधारण वर्ष में बावन सप्ताह एक दिन होते हैं। और एक दिन मतलब इसी में अगर घंटे को भी ऐड कर लोगे तो पाँच घंटे अड़तालीस मिनट इसमें होते हैं। अब आते हैं Leap Year में। Leap Year में क्या होता है कि इसमें बावन सप्ताह प्लस दो दिन हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, बावन सप्ताह प्लस दो दिन हो जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ फैक्ट और यहाँ से आप लोग ध्यान रखिएगा, ये हमें क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत मदद करता है कि जो साधारण वर्ष होता है इसमें प्रथम एवं अंतिम दिन क्या होता है, समान होता है। जैसे अब मान लीजिए पूछा जाए कि दो हज़ार एक का एक जनवरी दो हज़ार एक को प्रथम दिन सोमवार है, तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार एक को कौन सा दिन होगा, आप इसका दिन बताइए, यानी कि आपको यहाँ से आपको डे बताना है। तो आप इसके माध्यम से डायरेक्टली बता सकते हो कि जो साधारण वर्ष होते हैं उसका प्रथम दिन और अंतिम दिन क्या होता है, समान होता है दोस्तों। तो आप इस माध्यम से यहाँ से इसको बता सकते हो। अब आइए हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और इसको देखते हैं कि ये शताब्दी वर्ष क्या चीज़ होता है। शताब्दी वर्ष जैसे हमने बताया कि जैसे हमने इसको वर्ष जनरल Year को डिवाइड किया Leap Year और साधारण Year में, जनरल Year में, तो इसी तरह से हम लोग शताब्दी वर्ष को भी दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। एक होता है साधारण शताब्दी वर्ष और दूसरा होता है लीप शताब्दी वर्ष। अब ये जो साधारण शताब्दी वर्ष होगा ये चार ऐसे, अब देखो अब यहाँ पर हम लीप शताब्दी वर्ष किसे कहेंगे। लीप शताब्दी वर्ष जो ऐसा मतलब जो होता है ये टोटल जब चार सौ से, यानी कि इतने से ध्यान रखिएगा जो वर्ष होगा तो वो चार से डिवाइड होगा तब Leap Year होगा। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये शताब्दी लीप शताब्दी वर्ष कौन सा है, तो इसके लिए कंडीशन होता है कि ऐसा शताब्दी वर्ष जो चार सौ से कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है तो वह जो वर्ष होते हैं लीप शताब्दी वर्ष कहलाते हैं। अगर ये चार सौ से कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा तो ये क्वेश्चन आपका लीप शताब्दी वर्ष नहीं होगा। अगर डिवाइड हो जा रहा है तो ये हो जाएगा आपका लीप शताब्दी वर्ष। अगर चार सौ से नहीं डिवाइड होगा तो ये आपका साधारण शताब्दी वर्ष हो जाएगा। इस पर दोस्तों आपके क्वेश्चन पूछे गए थे यूपीपीसीएस दो हज़ार उन्नीस में और एक जीपीएस है शायद, वहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। ये जो पीसी स्टेट पीसीएस होते हैं, ये उनका पसंदीदा क्वेश्चन है, ये वहाँ से ये लोग क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं। अब आइए हम लोग इसमें देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल क्या हैं, यानी कि जो साधारण शताब्दी वर्ष हैं और जो लीप शताब्दी वर्ष हैं। तो यहाँ पर हमने शताब्दी ईयर्स के कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं, इसके माध्यम से आप लोग समझ सकते हो। जैसे 100, 200, 1900, ये सब क्या है, साधारण शताब्दी वर्ष हैं। अगर यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछे जाए कि लीप शताब्दी वर्ष क्या होता है, तो ये 400 का क्या होना चाहिए, मल्टीपल होना चाहिए। आप लोग ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि ये 400 का क्या होना चाहिए, मल्टीपल होना चाहिए। तो यहाँ से 800, 1200, 2000, 2012, दो, सॉरी, 2000, 2000 हो गया, ठीक है। इस तरह से आप लोग इसको ध्यान रख सकते हो कि ये कौन से Year है, लीप शताब्दी वर्ष हैं दोस्तों। अब आइए हम लोग इसके कुछ फैक्ट देख लेते हैं जो हमसे डायरेक्टली एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जो हमको हमेशा ध्यान रखना होता है, इसी के माध्यम से हम इसका आंसर कर सकते हैं। तो जो शताब्दी Year होते हैं, इसका प्रथम दिन क्या-क्या हो सकता है, ऐसे क्वेश्चन में पूछ लिए जा सकते हैं। ऑप्शन हमें दे दिए जाएंगे, उसमें से एक होगा जो होता है और तीन ऐसे होंगे जो नहीं होते हैं। इसके बाद में पूछ लिया जाता है कि बताइए जो शताब्दी वर्ष है इसका अंतिम दिन कौन-कौन सा हो सकता है, या इनमें से कौन सा शताब्दी वर्ष का अंतिम दिन है। तो इस के माध्यम से हम लोग बता सकते हैं। तो ये जो शताब्दी वर्ष होते हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका जो प्रथम दिन होता कौन-कौन सा हो सकता है, ये सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार या शनिवार, किसी भी शताब्दी का ये दिन हो सकता है। सोम, मंगल, बृहस्पति या शनिवार किसी भी शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन हो सकता है। इसके अलावा और कोई दिन नहीं हो सकता है। अब हम लोग आ जाते हैं जो साधारण जो शताब्दी वर्ष होता है इसका अंतिम दिन। यहाँ से डायरेक्टली हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि बताइए जो शताब्दी वर्ष है इसका इनमें से दिए गए ऑप्शंस में से इसमें से कौन सा शताब्दी वर्ष का अंतिम दिन हो सकता है। तो यहाँ से आपको ऑप्शन में इन तीनों में से अगर कोई भी दिख जाएगा तो वही आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ से कौन-कौन से हो जाएंगे, बुध, शुक्र और रविवार, यानी कि बुधवार, शुक्रवार और रविवार। इन तीनों को छोड़ के अगर कोई भी ऑप्शन में मतलब आ जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आप लोग ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो शताब्दी वर्ष होता है उसका प्रथम दिन सोम, मंगल, बृहस्पति, शुक्र या शनिवार हो सकता है। अंतिम दिन क्या हो सकता है, बुध, शुक्र और रविवार हो सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये फैक्चुअल थे, यहाँ से हम लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जा सकते थे। ये चीज़ों को हमने दोस्तों कवर करने की कोशिश की है। अब आइए हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारे पास केवल व केवल एक ही फार्मूला है जिसमें हमें बहुत चीज़ों को याद नहीं करना, उसी के कॉन्सेप्ट से हम लोग इसको पूरे calendar को सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब इसको हम लोग अपने क्वेश्चन।